वो दिल्ली में स्पेशल मिलते हैं ना छोले, पिंडी छोले, छोले कुलचे, सब लोग को लगता है दिल्ली स्ट्रीट food. बिल्कुल ऑथेंटिक छोले बनाना बताऊं क्या, बिल्कुल हलवाइयों वाला टेस्ट आएगा। इस तरीके का एक स्टेनर ले लीजिए, अगर ना हो तो कोई भी कॉटन का कपड़ा या रुमाल भी ले सकते हैं। मैं बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं बना रही हूँ तो मैंने डेढ़ चम्मच चाय पत्ती ली है, दालचीनी, स्टार फूल लूँगी, लौंग और यहाँ पे काली मिर्च। इन सारे खड़े मसालों को इसमें ही पैक कर दूंगी ताकि बाद में मुझे चुनने नहीं पड़ेंगे एक एक करके, और सबका फ्लेवर स्ट्रॉन्ग आ जाएगा। और ये चाय पत्ती पता है क्या करेगी, वो जो चटक वाला कलर मिलता है ना रेस्टोरेंट वाले छोले में या फिर भंडारे वाले छोले में, हलवाइयों के छोले में बेसिकली, वो ये चटक कलर इन्हीं चीज़ों से आता है। तेज पत्ता डाल दिया है, नमक डाल देंगे। और ये छोले रात भर सोख करे थे, सुबह धो के साफ़ कर लिए हैं और अब इनको तीन से चार सीटी लगा के पका लेंगे। अब हलवाई तो इस स्टेज पे क्या करते हैं, मैंने यहाँ बीटरूट के एक दो टुकड़े डाल दिए, लेकिन वो क्या करते हैं यहाँ पे सूखा हुआ आंवला डालते हैं रंग के लिए, उससे काला रंग आ जाता है, है ना, जो तेज कलर। लेकिन हमारा रंग तो बहुत अच्छा आया है। अब ये जो आ, स्टेनर था इसको अलग कर लेंगे, छोले को हल्का सा ठंडा होने देंगे और उसमें जो बीटरूट डाला था ना उसको टमाटो जब हम पीसेंगे उसमें डाल लेंगे। तो यानी कि टमाटो प्यूरी में वो बॉईल वाले जो दो तीन पीस के आ, हमारे बीटरूट है ना उनको भी पीस लेंगे। और अब क्या किया है मैंने, प्योर लकड़ी घानी ब्रांड का सरसों का तेल लिया, उसमें हींग डाली है और कद्दूकस किया हुआ अदरक डाला है। अच्छे से भूनना है भाई, आज की रेसिपी बन रही है बिना प्याज लहसुन के। तो बस अब मैंने टमाटो प्यूरी डाल दी है। इस टमाटो प्यूरी में वो बीटरूट थे ना उनको भी डाला है और एक दो हरी मिर्च भी डाल दी है। अब क्या करेंगे, चाट की जान होता है काला नमक, तो यहाँ पे मैंने काला नमक का इस्तेमाल किया है और वाइट वाला जो सॉल्ट था वो बॉईल करने में डाला था। तो नमक का अंदाज़ आप अपने अकॉर्डिंग रखिए और बेसिक मसालों को एक दो चम्मच पानी में मिक्स करके टमाटर के साथ डाल दिया है। अब इसको तब तक पकाएंगे जब तक ये तेल ना छोड़ दे। और हाँ, बेसिक मसाले में मैंने लिया था हल्दी, धनिया पाउडर, गरम मसाला और थोड़ी सी लाल मिर्च थी और जीरा मसाला भी था, मतलब जीरा पाउडर भी था। तो एक कुछ चीज़ें हैं ध्यान रखिएगा, मैंने जीरा पाउडर का भी इस्तेमाल किया है। और छोले जब बनाते हैं ना तो अनारदाने का भी इस्तेमाल होता है, वो कब होता है वो अभी मैं बताऊंगी। और यहाँ मैं ले रही हूँ छोला मसाला। छोले मसाले को जब हमारा मसाला टमाटर वाला पिस गया था, मतलब अच्छे से भुन गया था, उसके बाद हमने यहाँ पे छोले मसाला डाला है करीब दो चम्मच और उसके साथ साथ काली मिर्च। कुछ चीज़ें होती है ना ऑथेंटिक छोले बनाते हैं तो ज़रूर पड़ती है। अब लेकिन क्या करेंगे, यहाँ पे हमने जो बॉईल करके रखे हैं छोले को उसको डाल देंगे। अब एक और टिप देती हूँ, छोले को हल्का हल्का गाढ़ा करना है ना तो थोड़ी से एक दो चम्मच छोले जो है ना उसको घोंट दीजिए। जिस तरीके से मैं प्रेस कर दूंगी ना एक साइड से, कुछ दस बारह दाने भी आप अगर आप पीस देंगे और फिर उसको मिक्स कर देंगे तो एक टेक्सचर ही चेंज हो जाता है छोले का और आपको बढ़िया सा गुटे गुटे गाढ़े गाढ़े छोले मिलेंगे और कोई कह नहीं सकता कि ये बिना प्याज लहसुन के बने हैं। दो तीन मिनट के लिए ढक दिया था।
उसके बाद क्या किया है, कसूरी मेथी ऐड की है और इसको मिक्स करने के बाद क्या करेंगे हम, अनारदाना। अनारदाना इस स्टेज पे ऐड करते हैं और कुछ लोग तड़के के साथ भी ऐड करते हैं, जब हमने टमाटर पीस भूना था ना तब, लेकिन मैं हमेशा थोड़ा सा बाद में ऐड करती हूँ। एक बार बढ़िया सा मिक्स कर दूंगी। अनारदाना ज़रूर ऐड करिएगा, एक प्रॉपर आपको टेस्ट मिलेगा और किसी भी पंसारी की शॉप पे मिल जाता है। अब आता है एक तड़का। ये तड़का है देसी घी का और कद्दूकस किया हुआ अदरक, हरी मिर्च जिसको बीच से फाड़ के डाला है और कश्मीरी लाल मिर्च, इन सब चीज़ों का एक बढ़िया सा तड़का लगा देंगे। और साथ ही साथ मैंने यहाँ पे क्या किया है, थोड़े से बॉयल आलू को बढ़िया सा डीप फ्राई करके ऐड किया है ताकि वो प्रॉपर छोले कुलचे वाले जो छोले होते हैं ना उसका स्वाद आए। इतना सुंदर, इतना डार्क कलर आया था, इतने शानदार बने थे कि कोई कह नहीं सकता कि ये छोले घर पे बनाए हैं या फिर बिना प्याज लहसुन के बने हैं। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और धनिया पत्ती तो हम इंडियंस की आदत होती है, हर चीज़ में डाल देते हैं, तो बढ़िया सी डालिएगा और बढ़िया से पूड़ियों के साथ, पराठों के साथ, रोटी के साथ, किसी के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं। जब मैंने बनाए थे ये तो बप्पा आए हुए थे घर पे, तो उनका भोग लगाया गया था इस चीज़ का। तो यहाँ मेरी बेटी भोग लगा रही है और बहुत चाव से वो ये सब काम करती है। आप प्यारे प्यारे कमेंट करिएगा, उसको भी आशीर्वाद दीजिएगा और आप सभी लोगों को राधे राधे।